जय हिंद दोस्तों, welcome to Education Union with Ashish sir. चलिए आज हम देखते हैं आपका Human Disease. देखिए Human Disease क्या होता है, मानव रोग। देखिए मानव रोग होने का पांच कारण होता है, पांचों कारणों में से कोई एक हो सकता है। देखिए जैसे किसी को या तो virus से कोई ग्रसित होगा, या तो Becteria से ग्रसित होगा अगर उसे किसी प्रकार की बीमारी है, या तो Fungus होगा, कवक, या तो प्रोटोजोआ से होगा, या तो आपको आनुवांशिक जो पीढ़ी दर पीढ़ी आपको चलती आ रही हो। देखिए इन्हीं पांचों का परिवार होता है, पांचों के परिवार में से कोई ना कोई आप जो भी कोई व्यक्ति अगर बीमार है उसको अंदर होते हैं। देखिए पहले ध्यान से समझते हैं। देखिए मानव रोग को कितने भागों में बांटा गया है? पांच भागों में बांटा गया। किन कारणों से होता है? एक virus से होता है बीमारी, एक होता है Becteria से, तीसरा है आपका Fungus से, जिसको हिंदी में हम लोग कवक कहते हैं। इसके बाद प्रोटोजोआ को इंग्लिश में प्रोटोजोआ ही कहते हैं। इसके बाद आनुवांशिक जो मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी आती है उसको आनुवांशिक Genetic बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए हम देखते हैं इसमें कि विषाणु से होने वाले रोग कौन से, virus से कौन कौन से रोग हमारे शरीर में होते हैं। देखिए virus जो होता है ना, virus तो वास्तविक रूप से खतरनाक होता है, मतलब ये जो भी है आपके सामने कोई भी बीमारी अच्छी नहीं होती, बीमारी सभी खतरनाक होती है, ठीक है। लेकिन उसी में होता है कोई बीमारी होता है जो ठीक हो जाता है दवा से, कुछ बीमारियां ऐसी होती है जो दवा से ठीक जल्दी नहीं होती हैं, उनको हम कहते हैं कि वो बहुत ज़्यादा डेंजरस होती हैं, ठीक है। जैसे देखिए पहले नंबर पर आते हैं virus से कौन कौन सी बीमारी होती है। पहले नंबर आपका हो जाएगा आपका एड्स, जिसको हम लोग एच आई वी बोलते हैं, ठीक। इसके बाद दूसरा हो जाएगा पोलियो, रेबीज जो कुत्ते के काटने से होता है। इसके बाद चेचक, चेचक को आपको देखिए चेचक होता है एक छोटी माता होता है, ठीक। इसके बाद गलसुआ जो गाल फूल जाते हैं, फिर जुकाम और डेंगू ज्वर। इसके बारे में हम अभी क्या है एकदम डिटेल से पढ़ते हैं, थोड़ा सा आपको समझा देते हैं कौन कौन सी बीमारी किस किस चीज़ें से होती हैं। अब आगे देखिए Becteria से कौन कौन से रोग होते हैं। आंत्र ज्वर जिसको हम लोग टाइफाइड बोलते हैं इंग्लिश में, प्लेग जो चूहों के द्वारा फैलता है, हैजा कालरा जिसको हम लोग बोलते हैं गंदा खाना पानी पीने से होता है, टिटनेस लोहा गड़ जाने के कारण आपको टिटनेस होता है, निमोनिया बुखार होता है, ठीक है, छोटे बच्चों में अधिक होता है। कुष्ठ रोग, देखिए कुष्ठ रोग क्या होता है, ये जैसे कोढ़ जिसको हम लोग क्या कहते हैं गाँव में कोढ़ होना, ठीक है। डिप्थीरिया गले की समस्या होती है, सिल्फिस जननांगों पर खजुलाहट और बीमारियां होती हैं, ठीक है। ये आपको सब पढ़ाया जाएगा, एकदम डिटेल से पढ़ाया जाएगा, एक एक रोग के बारे में आपको बताएंगे, ठीक। अब देखिए Fungus से होने वाले कौन कौन से रोग हैं। पहले नंबर आता है दमा। दमा मतलब होता है अस्थमा, जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं सांस का फूलना। वृद्ध लोगों में आप लोग देखे होंगे सबसे ज़्यादा सांस फूलता है, थोड़ा सा चल देंगे तो उनका सांस ऊपर नीचे होने लगता है, उसको बोलते हैं अस्थमा। आगे देखिए गंजापन। देखिए गंजापन क्या है, किसी किसी के बाल झड़ते हैं बहुत ज़्यादा, बाल झड़ के बाल खत्म हो जाते हैं तो गंजापन आ जाता है, वो Fungus के कारण होता है, ठीक है, कवक के द्वारा वो बीमारियाँ होती हैं, आपको बताएंगे आगे, ठीक है। इसके बाद देखिए दाद।
दांत देखिए ये भी बहुत माना जाए तो अपने आप में बहुत डेंजरस बीमारी है। जब हो जाता है तो उसको खजुलाते रहो खजुलाते रहो, मतलब जल्दी ठीक होने का नाम ही नहीं लेता, कितना भी दवा आप कराओ, ठीक है। ये भी Fungus है, ठीक है, एक शरीर एक प्रकार का Fungus होता है। इसको खुजली, कहीं भी हल्का फुल्का खुजली होता है वो भी Fungus के द्वारा ही होता है। नाखून में संक्रमण, देखिए नाखून निकलने लगते हैं, मतलब उसके बारे में भी अभी आपको डिटेल से पढ़ाते हैं, सब रोगों के बारे में आपको डिटेल से भी इसी वीडियो में आपको बताया जाएगा। देखिए प्रोटोजोआ से क्या क्या होता है, मलेरिया, मलेरिया तो जानते ही हैं, पॉपुलर बीमारी है, हर घर में लगभग लगभग कोई ना कोई ग्रसित हो ही जाता है मलेरिया से, ठीक। पायरिया, देखिए पायरिया ना ये दांतों में होता है, मतलब माना जाए कि पायरिया दांतों में होता है और इसके बाद कोई अगर पानी वानी पीता है तो दांतों में बहुत तेज लगता है। इसके बाद पेचिस, पेचिस भी क्या है आपका, ये भी प्रोटोजोआ वाला है, ठीक है। इसके बाद Genetic में क्या होगा, हीमोफीलिया। देखिए हीमोफीलिया क्या होता है, ये ये भी रोग क्या है अपने आप में माना जाए तो बहुत डेंजरस रोग है। जैसे कि ये आपके शरीर में ना खून का थक्का ही नहीं बनने देता है, जैसे कहीं कट गया ना तो खून बहता ही रहेगा, मतलब थक्का बनना नहीं देगा। डीवीटी, देखिए डीवीटी भी आपका एक प्रकार का बीमारी है, अभी इसको आगे वाले पूरा डिटेल्स आपको बताते हैं। डायबिटीज, डायबिटीज क्या होता है भी जानते हैं आपको, हर घर में एक दो पेशेंट मिल जाते हैं डायबिटीज़ के आजकल, ठीक है, ये आनुवांशिक है होता है। और देखिए इसमें क्या है, हीमोफीलिया में ये आनुवांशिक भी होता है, कुछ कारणों बस किसी को हो भी जाता है, ठीक है। तो इसके बाद डायबिटीज, देखो पार्किंसंस, पार्किंसंस मतलब ये हो जाएगा आपका, ये भी आपका क्या है, ब्लड से संबंधित, ब्लड क्लॉट से संबंधित बीमारी है, ठीक है। इसमें जिसमें आनुवांशिक में सभी बीमारियां ब्लड से संबंधित ज़्यादा होती हैं, ठीक है। अब देखिए समझिए, तो ये हमारे हो गए विषाणु से कौन कौन से आपके सामने है, आपके जीवाणु से आपके सामने है, कवक से आपके सामने बीमारियां हैं, प्रोटोजोआ से, आनुवांशिक से। देखिए ये सब चीज़ें ना आपको नॉर्मली अगर कोई मतलब पेपर देते हैं, जैसे कोई भी सरकारी एग्जाम्स, तो मैं उस उन्हीं बीमारियों को सामने लाया हूँ जो सबसे ज़्यादा पूछता है। जैसे आपसे पूछ लेगा कि चलिए एड्स में बताइए कौन सा Virus होता है, उस Virus का नाम क्या है एड्स के। चलिए अब समझते हैं एड्स के बारे में। देखिए एड्स क्या होता है उसके बारे में हम लोग समझते हैं। इसका नाम है ह्यूमन इम्यूनो Virus, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग बोलते हैं एच I V. देखिए ये क्या करता है, ह्यूमन माने मनुष्य, इम्यून, इम्यूनो मतलब होता है इम्यूनिटी पर क्या करता है, आक्रमण कर देता है, हल्ला बोल बोल देता है। और जब ये हल्ला बोल बोल देता है ना तो जीवन फिर वही होता है जिसके अंदर घुस गया, फिर उसका स्टेटस लगाना पड़ता है, चिट्ठी ना कोई संदेश। देखिए चलिए अब समझते हैं इसके बारे में होता क्या है। बहुत ही घातक बीमारी होती है, इससे आप लोगों को संभल संभल के रहना है, ठीक है। आपके पास जब जानकारी रहेगा तभी आप संभल सकते हैं, ठीक है। कोई भी बीमारी अच्छी नहीं होती है मनुष्य के लिए, ठीक। देखिए स्वस्थ मनुष्य की क्या बात है, स्वस्थ मनुष्य अगर कोई होता है तो उसका क्या होगा, मानसिक, आर्थिक और क्या होगा, सामाजिक स्थिति उसकी अच्छा होता है, उसी को हम लोग स्वस्थ मनुष्य कहते हैं। देखिए क्या होगा, लक्षण क्या है इसके? अगर किसी के अंदर एक घुस जाता है तो इसका कुछ लक्षण दिखाई देने लगता है। भूख ना लगना पहला चीज़ होता है कि उसको भूख नहीं लगेगा, ठीक है, भूख में उसकी कमी हो जाएगी, धीरे धीरे भूख में उसका कम होता चला जाएगा, ठीक। जैसे वो रोज़ अगर मतलब औसतन वो चार रोटी रोज़ खाता है, धीरे धीरे क्या होगा, रोटी कम होने लगेगा, चावल भी कम खाने लगेगा, ठीक है। वजन में कमी सबसे देखिए सबसे ज़रूरी बात है, सबसे बड़ा लक्षण है कि वजन में कमी। देखिए अगर भूख कभी कभी ऐसा होता है लोगों को टेंशन में भी भूख नहीं लगता है, या कोई पारिवारिक समस्या हो गया उसके कारण भी भूख नहीं लगता है, कोई किसी दुख दर्द तकलीफ में है उसके कारण भी भूख नहीं लगता है, तो चलिए नॉर्मल बात है। लेकिन क्या वो वजन में अगर कमी हो रहा है और कैसा एक फ्रीक्वेंस मतलब एक लगातार औसतन में कमी हो रहा है ना, तब तो समस्या है। देखिए जैसे कोई व्यक्ति साठ किलो का है, इसके बाद फिर वो क्या हो गया, एक महीना हुआ दो किलो घट गया, अगले महीने फिर दो किलो घट गया, ऐसे घटता चला जा रहा है, ठीक है, तब तो समझता है तुरंत आप लोग चेकअप कराइए। किस चीज़ का, इलीसा चेक होता है इसके लिए, इसके लिए जो टेस्ट होता है कौन सा, इलीसा। आई क्या करता है, रोग प्रतिरोधक को कम कर देता है, ठीक है। जैसे रोग प्रतिरोधक आप लोग पढ़े चैप्टर में पढ़ा है, ब्लड नामक चैप्टर में आपका क्या होता है, ब्लड दो प्रकार के, प्लाज्मा और कार्पल्स, कार्पल्स तीन प्रकार के, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। देखिए जो डब्ल्यूबीसी होता है, अगर आप लोग नहीं जानते ब्लड के बारे में तो आपको इसी चैनल में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक दिया होगा, ब्लड के बारे में पूरा डिटेल्स में आपको पढ़ाए हैं। देखिए इसमें क्या होता है, आपका जो डब्ल्यूबीसी होता है, वाइट ब्लड कार्पल्स या वाइट ब्लड सेल्स, इसमें होता है, इसमें तीन चीज़ें होती हैं। देखिए इसमें होता है एक टी सेल जो क्या करता है, रोगों से रक्षा करता है। जैसे मान लीजिए कोई देश है तो किसी देश के चारों तरफ उसके क्या होते हैं, आर्मी होते हैं ना, आर्मी लगे होते हैं, किसके लिए, रक्षा करने के लिए बीएसएफ लगे होते हैं। तो वैसे ही क्या करता है, हमारे शरीर के अंदर ब्लड के अंदर क्या होता है, टी सेल होता है, जो क्या करता है, रोगों से लड़ने के लिए क्या करता है, काम करता है, कि इसका काम है बीएसएफ का काम करता है। लेकिन जैसे ही ना ये Virus आपके शरीर में घुसेगा, वैसे ही बेचारा यही मर जाता है। अब आप उससे लड़ने वाला प्रतिरोधक क्षमता तो कम कम हो गया, इम्यूनो क्या हो गया, इम्यूनिटी आपका एकदम कमजोर हो गया। इसके बाद धीरे धीरे आपको क्या होगा, कई सारी बीमारियां होती चली जाएंगी। देखिए अब जब ना किसी को एचआईवी हो गया है, उसके बाद दो साल तीन साल चार साल बीतने के बाद वो कौन से, जब उसका मुख्य स्टेज अंतिम स्टेज उसका हो जाता है आपका कौन सा, एड्स का, तब वो बहुत खतरनाक होता है, अब उसे कोई नहीं बचा सकता है। देखिए अगर किसी को शुरुआती दौर में एचआईवी है, उसको पता चल गया, टेस्ट करा लिया, एलिसा टेस्ट हो गया, तो उसका क्या होगा, थोड़ा सा उम्र में वृद्धि किया जा सकता है, दवा के द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है, उसकी उम्र थोड़ा सा बढ़ाया जा सकता है दवा के द्वारा, ठीक है, उसकी थोड़ा जीने की और चाह थोड़ी सी बढ़ जाएगी औसतन, ठीक है। इसके बाद समझिए एड्स क्या होता है, इसमें क्या होगा, इसी का है जब इसका अंतिम स्टेज है, ठीक है, एक्वायर्स इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम, ये बहुत घातक होता है। इसके बाद जब ये किसी को हो जाएगा, एच I we आपका एड्स का रूप ले लेता है, तब इसके बाद आपके शरीर के सभी आर्गन्स फेल होने शुरू हो जाते हैं। जब कोई एच I we का व्यक्ति मरता है या एड्स का व्यक्ति जब मरता है तो उसके रिपोर्ट में आता है मेनी ऑर्गन्स फेलियर्स, मतलब उसके कई सारे ऑर्गन्स क्या होते हैं, फेल हो जाते हैं, ठीक है, बहुत घातक बीमारी होता है। देखिए फैलता कैसे है, तो सबसे ज़रूरी है, देखिए अगर आप बच्चे हैं तो आपको बहुत ज़रूरी है, अगर आप नौ दस ग्यारहवीं बारहवीं में आप पढ़ रहे हैं तो यह जानना बहुत ज़रूरी है, या आप कोई वयस्क हैं तब भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए इन्फेक्टेड इंजेक्शन, जैसे आप किसी डॉक्टरी में गए, अब उसने क्या किया, किसी दूसरे को सुई लगाया है और आप उनको सामने नहीं, उसने वही सुई आपको भी लगा दिया, उसी निडल से लगा दिया, ठीक है। अब उसके अंदर पता नहीं उसके रोग खून में कौन सी बीमारी है, ठीक है। तो कभी भी आप सुई इंजेक्शन लगवाइए तो देखिए नया इंजेक्शन और निडल लगा रहे हैं कि नहीं लगा रहे हैं, तुरंत आप उसको चेंज करा के नया लगवाइए, ठीक है। वैसे भी डॉक्टर लोग ऐसा करते नहीं हैं क्योंकि वो पढ़े लिखे लोग होते हैं, ठीक है। और देखिए सबसे ज़्यादा होता है असुरक्षित संभोग। देखिए इससे ना असुरक्षित संभोग मतलब इसमें थोड़ा सा बच बचाव रख के रखना होता है। मान लीजिए आप किसी पार्टनर से मिले, ऐसे व्यक्ति से मिले जो भी आपका पार्टनर है, उसके बारे में आपने जाना नहीं, उसके पता नहीं वो पहले से एच I V positive है, आप उसके पास गए तो आप उसको फ्री में आपको दे देगा, ठीक है, ठीक, इससे भी होता है। देखिए नाई की दुकान फैलने का कारण ये भी होता है बहुत बड़ी, जैसे कोई व्यक्ति है, अब उसको एच I V positive है, अब वो गया बाल बनवाने, अब उस दुकान पे गया बाल बनवाने और कहीं गलती से अस्तूरा यहाँ उसके कट गया, तो उसकी जो अस्तूरे में ना, अब उसमें तो चिपक गए आपका कौन सा प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स उसके चिपक गए, और उसी में क्या था, एच I we भी था। तो उसको क्या होगा ना, चिपकने के बाद उसके बाद आप बैठ गए बनवाने के लिए, तो क्या होगा, आपका भी गलती से कट गया तो आपको फ्री में दे देगा, ठीक है। तो कभी भी आप अस्तूरा लगवाइए तो नाई से कहिए जो अस्तूरा है पहले उसको सैनिटाइजर करें या तो उसको डिटॉल से धो ले। कभी भी इसके हिचकिचाइएगा मत, क्योंकि आप पैसा देते हैं, फ्री में नहीं बनाएंगे आपका, ठीक है। और उसका जो ब्लड होता है उसका नया लगवाइए। और कोशिश करिए, बहुत महंगा अस्तूरा नहीं आता, एक नया अस्तूरा ले लीजिए अपने लिए, अपना पर्सनल यूज करने के लिए। पचास सौ रुपये में आता है, आपकी ज़िंदगी से बढ़ के नहीं है पचास सौ रुपये, ठीक है। तो है चेचक। देखिए चेचक मतलब स्मॉल पॉक्स क्या होता है, वेरियोला नामक वायरस से होता है, जिसमें संपूर्ण शरीर क्या होता है, बुखार से और लाल दाने निकल निकल जाते हैं शरीर पर, सर दर्द, पीठ दर्द, कमर दर्द तेज होने लगता है इसमें, ठीक है। तब ये हमको चेचक उसी के कहते हैं, ठीक है। चेचक और छोटी माता जिसको हिंदी में बोलते हैं चिकन पॉक्स, स्मॉल पॉक्स और चिकन चिकन पॉक्स दोनों देखिए नाम सिमिलर है तो इसका मतलब इसका काम भी सेम टू सेम ही होगा। देखिए समझिएगा, थोड़ा सा इसमें दिक्कत होता है, वेरी बोला वेरीसेला इसका बीमारी है, ये Virus है, ठीक है, वेरीसेला Virus से होता है कौन सा, चिकन पॉक्स। इसका लक्षण क्या होगा, इसमें हल्का बुखार होगा, इसमें क्या होता है तेज बुखार, लाल दाने यहाँ भी होते हैं, लाल दाने यहाँ भी होते हैं। बस इसमें क्या होता है, अगर किसी को चिकन पॉक्स हुआ है, ठीक है, तो उसको क्या लगेगा, स्मॉल पॉक्स का ही टीका लगेगा, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। अगर चेचक हुआ है, स्मॉल पॉक्स हुआ हो तो उसको स्मॉल पॉक्स, स्मॉल पॉक्स का ही टीका लगेगा, ठीक। इसको देखिए गलसुआ क्या होता है, मम्स नामक Virus से होता है। ये जो पैराटिक ग्रंथि है हमारा कान के नीचे, जिसको हम लोग लार ग्रंथि बोलते हैं, लार ग्रंथि में क्या होता है, सूजन हो जाने के कारण ये हमें क्या होता है, निकल जाता है गलसुआ। और इसको गांव में लोग शायद गालो बीबी को नाम से जानते हैं, अलग-अलग बीमारी के लोग गांव में अलग-अलग नाम भी रख देते हैं, ठीक है, अपने सुविधा के अनुसार। चलिए आइए देखते हैं अगली बीमारी जो पोलियो है। देखिए पोलियो हमारे भारत से लगभग पूरा ही खत्म हो गया, क्योंकि अब हमारे देश में पोलियो के मरीज नहीं मिलते हैं, ठीक है। देखिए पोलियो क्या था, पोलियो फैलता था हमारे पोलियो Virus से। इसमें क्या होता था, रीढ़ की हड्डी, रीढ़ की हड्डी मतलब क्या होता है, लचीली हो जाती थी, टेढ़ी हो जाती थी। और रीढ़ की हड्डी नहीं मतलब बोन्स, कोई भी बोन्स एक्स वाई जेड आपके शरीर में जितने भी बोन्स है, कहीं से कोई भी लचीलापन हो जाता था, झुकाव आ जाता था इसमें। इसका देखिए रीढ़ की हड्डी जो और आंत की जो कोशिकाएं थी इसमें नष्ट हो जाती है। आप सोचिए किसी की रीढ़ की हड्डी नष्ट होना मतलब उसके तंत्रिका का तंत्र पर प्रभाव पड़ना, नर्वस सिस्टम ही खराब हो जाना, ठीक है। देखिए क्योंकि हमारे जो रीढ़ की हड्डी है ना, उसको हम लोग बोलते हैं सेकंड ब्रेन हमारे शरीर का है, ठीक। एक ब्रेन जो हमारे यहाँ पर है जो न्यूरॉन से बना है, दूसरा हमारा सेकंड ब्रेन जब भी बिजी रहता है ना हमारा न्यूरॉन, ब्रेन बिजी रहता है, तो पूरे शरीर को संभालने के लिए हमारा क्या होता है, रीढ़ की हड्डी ही संभालता है, ठीक है, ठीक। इसके बाद देखिए इसके टीके की खोज करता है जोनास साल्क। देखिए जोनास साल्क ने इसके टीका बनाया था, और किसी को अगर पोलियो से संबंधित काला बीमारी के लिए इस टीके को लगाया जाता है, ठीक। इसके बाद देखिए आता है आपका रेबीज। देखिए रेबीज होता है लाइसा Virus के कारण, ठीक है। जब कोई कुत्ता, बिल्ली, बंदर या कोई काट लेना तो आपको लाइसा Virus आपके शरीर में जाता है, जो क्या करता है ना कि आपको पानी से डर लगेगा जब आपके शरीर में आ जाएगा। इसके बाद आपको पागलों जैसी हरकतें, इसके बाद जीभ निकालना, लोगों को सूंघना, ठीक। इसके बाद फैलता है, जान ही रहे हैं कुत्ते, बिल्ली और बंदर से। टीके की खोज इसके लुइस पास्चर ने किया था, और ये बीमारी ये जान लीजिए अपने आप में बहुत ही घातक होता है। इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोफोबिया, ठीक। इस बीमारी को इंग्लिश में बोलते हैं हाइड्रोफोबिया। इसके बाद आपका अगला बीमारी चलिए देख, चलिए सतवा देखते हैं। सतवा जुकाम, जिसको हम लोग कॉमन कोल्ड बोलते हैं। इसको ये भी आपके Virus द्वारा ही होता है, जिसको हम लोग कौन सा Virus होता है, देखिए हमको भी जुकाम हल्का फुल्का हो गया है क्योंकि सर्दियों का मौसम है।
ये राइनो Virus, देखिए राइनो Virus नॉर्मली चीज़ है, मौसम बदलते समय सर्दी के मौसम में सबसे अधिक एक हफ्ते तक आपके शरीर में रहते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको धीरे धीरे दवा हल्का फुल्का खाएंगे आप, ठीक हो जाते हैं। इसका लक्षण होता है बुखार रहता है आपके शरीर में, हल्का फुल्का बुखार रहेगा, गले में खराश रहता है क्योंकि जो म्यूकस आपका झिल्ली होता है गले में, सांस लेने वाली जो नली होती है उसमें म्यूकस झिल्ली होती है, उसमें क्या होता है सूजन आ जाता है, इसीलिए सांस लेने में थोड़ी दिक्कत होती है, नाक से सांस लेने में भी दिक्कत होने लगती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये Virus सबके शरीर में लगभग सर्दियों के मौसम में लगभग लगभग नब्बे पंचानवे परसेंट के लोगों को होता है, तो इसमें घबराने वाली बात नहीं होती है, ठीक है। इसके बाद देखिए डेंगू ज्वर, ये देखो मच्छरों के द्वारा होता है। मच्छरों में कौन से मच्छर, मादा मच्छर, नर नहीं मादा। ये जो मादा होती है ना, खून पीने में आगे होती है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, ठीक। इधर देखिए अर्बो Virus के कारण होता है कौन सा, डेंगू ज्वर, इसको इंग्लिश में भी बोलते हैं डेंगू फीवर, ठीक है। लक्षण क्या है, प्लेटलेट्स, देखिए प्लेटलेट्स में कमी हो जाता है, जैसे बताया ना आरबीसी डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स तीनों क्या है, सगे भाई हैं, ठीक है। किसके लड़के हैं, कॉर्पल्स के लड़के हैं, ठीक है। और इसके प्लेटलेट्स के बाबा का नाम है ब्लड, ब्लड मतलब खून, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, इसमें बुखार हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बुखार, ठीक। इसके बाद इसका जो रोगवाहक होता है एडीज एजिप्टी नामक मादा मच्छर होती है, उसी के कारण होता है, ठीक है। इधर देखिए ये क्या करती है, महिला होती है, अब महिलाओं से बच के खून पीने में आगे होती है, ठीक है। ये प्लेटलेट्स की कमी कर देंगी, आपको भेज देंगी कहाँ, चिट्ठी ना कोई संदेश। चलिए आगे देखिए, इसमें क्या होता है, आँखों में, आँख क्या होता है, आँख में दर्द होता है। जब आपको डेंगू हो जाएगा ना तो आपका जैसे मोबाइल वोबाइल आप देखेंगे ना तो आँख, आँखों के रास्ते से पानी गिरने लगेगा, ठीक है। मोबाइल देखने का मन नहीं करेगा, टीवी देखने का मन नहीं करेगा, ठीक है। आपका ना क्या होता है, सर दर्द करने लगता है, पेशी माने शरीर में बदन दर्द करने लगता है आपका पूरा, ठीक है। इसी को बोलते हैं हम लोग अर्बो Virus के कारण होता है। इसके लिए आपको मेडिकल पे जाना पड़ेगा, दवा ववा खाइए, सही हो जाएंगे, ठीक। बाकी आप इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल डिजीज है, उसको आपको पढ़ाएंगे अगले वीडियो में, उसको उसमें केवल आपको बताएंगे बैक्टीरिया के बारे में। इसमें आपको Virus के बारे में बता चुके हैं, फिर बैक्टीरिया के बारे में बता देंगे एक वीडियो में। ऐसे अगले वीडियो में आपको Fungus और कवक प्रो, आ, मतलब Fungus और कवक एक ही है, मतलब प्रोटोजोआ और Fungus और कवक और आनुवांशिक एक ही साथ बता देंगे, ठीक।